अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के लेसन में हम 9th English के यूनिट टू के ग्रामर सेक्शन को डिस्कस करेंगे। तो यूनिट टू के ग्रामर सेक्शन में थ्री मेन टॉपिक्स हैं, modal verbs, kinds of sentences and punctuation. तो इन तीन टॉपिक्स को आज हम स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Modal Verbs की। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है कि इंग्लिश में वर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जो किसी एक्शन को शो करता है। तो वर्ब जो है इंग्लिश में एक्शन को शो करता है, एक्शन वर्ड होता है। So a verb is so a verb is an action word. तो ये ऐसा वर्ड है जो किसी काम को या एक्शन को शो करता है। For example, go, eat, sleep, jump, see, play, hide. तो ये सारे के सारे वर्ब्स हैं, एक्शन वर्ड्स हैं, ये काम को शो कर रहे हैं। तो कोई भी ऐसा वर्ड जो किसी एक्शन को या काम को शो करता हो उसे इंग्लिश में हम वर्ब कहते हैं। अब ये जो तमाम वर्ब्स हैं ये इनको हम मेन वर्ब्स कहते हैं। तो ये सारे मेन वर्ब्स हैं। So these are main verbs. तो मेन वर्ब्स के अलावा इंग्लिश में और भी ऐसे वर्ड्स हैं जो इन मेन वर्ब्स से पहले यूज़ होते हैं और इन मेन वर्ब्स के मीनिंग्स में वो इजाफा करते हैं या इनके बारे में हमें ज़्यादा डिटेल से बताते हैं। उन वर्ड्स को हम कहते हैं हेल्पिंग वर्ब्स। हेल्पिंग वर्ब्स तो हेल्पिंग वर्ब्स कौन कौन से हैं इंग्लिश में? यानी ये वर्ब से पहले इस्तेमाल होते हैं ये वर्ड्स और ये वर्ब्स के मीनिंग्स में इजाफा करते हैं, वर्ड्स के बारे में हमें ज़्यादा डिटेल से बताते हैं। तो हेल्पिंग वर्ब्स इस तरह के वर्ड्स हैं, is, am, are, was, were, has, had, can, could, will, would, shall, should, may, might, must, ought to and used to. अच्छा, अब ये जो वर्ड्स हैं is, am, are, was, were, has, had, ये जो सारे हेल्पिंग वर्ब्स हैं ये बेसिकली वर्ब के बारे में, वर्ब के टेंस के बारे में बताते हैं कि वर्ब का टेंस क्या है, यानी वर्ब यानी कोई काम का टेंस क्या है, क्योंकि काम हो रहा है या हो चुका है या हो रहा था, तो ये टेंस के बारे में बताते हैं। तो टेंस ऑफ वर्ब, और इन हेल्पिंग वर्ब्स को हम कहते हैं auxiliary verbs. So is, am, are, was, were, has, had, ये सारे के सारे जो हेल्पिंग वर्ब्स हैं ये वर्ब के टेंस को शो करते हैं, यानी इनके साथ वर्ब की हम फर्स्ट फॉर्म को या, या फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी या थर्ड फॉर्म को हम यूज करते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये जो हेल्पिंग वर्ब्स हैं can, could, will, would, shall, should, may, might, must, ought to, use to, ये सारे जो हेल्पिंग वर्ब्स हैं ये हमें डिफरेंट इंफॉर्मेशन देते हैं वर्ब के बारे में। कुछ जो है वो परमिशन को शो कर रहे होते हैं, कुछ जो है वो ऑब्लिगेशन को शो करते हैं, यानी किसी काम के लाजमी होने को शो करते हैं, या ये पॉसिबिलिटी को शो करते हैं। तो इन तमाम ये जो हेल्पिंग वर्ब्स हैं, इन हेल्पिंग वर्ब्स को हम कहते हैं Modal Verbs। तो ये Modal Verbs। तो इस तरह हम इंग्लिश में वर्ब्स को, हेल्पिंग वर्ब्स को टू टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। सिंपल हेल्पिंग वर्ब्स जो कि ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं, और दूसरे जो हैं वो Modal Verbs हैं। तो अब हम Modal Verbs को ज़्यादा डिटेल से डिस्कस करेंगे।
तो जो Modal Verbs हैं ये हमें वर्ब के बारे में, जैसा हमने देखा कि डिफरेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। तो ये बाज़ औक़ात परमिशन को शो करते हैं, ये एबिलिटी को शो करते हैं, और कुछ Modal Verbs जो हैं वो पॉसिबिलिटी को शो करते हैं, और कुछ इनमें से ऑब्लिगेशन को शो करते हैं, यानी फ़र्ज़ को शो करते हैं, और कुछ जो हैं वो पास्ट हैबिट के बारे में बताते हैं, यानी ऐसा काम जो हम गुजरे हुए ज़माने में करते थे। अब हम देख लेते हैं कि इन Modal Verbs में से कौन से ऐस-, ऐसे Modal Verbs हैं जो परमिशन को शो करते हैं, और कौन से एबिलिटी को शो करते हैं, और कौन से पॉसिबिलिटी को, ऑब्लिगेशन को और पास्ट हैबिट को शो करते हैं। तो परमिशन को शो करने के लिए जो Modal Verbs हम यूज़ करते हैं इनमें से वो ये हैं कि हम कैन को, कैन को यूज़ किया जाता है बाज़ औक़ात परमिशन के लिए, कुड को यूज़ किया जाता है, और may. Can, could and may, ये ऐसे, ए, ये ऐसे Modal Verbs हैं जिनको परमिशन के लिए यूज़ किया जाता है। जिस तरह के फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं कि can I ask you a question, क्या मैं आपसे सवाल कर सकता हूँ, या could you please lend me your pen, क्या आप मुझे अपना पेन दे सकते हैं, या may I come in the class, क्या मैं क्लास में आ सकता हूँ। तो ये ऐसे Modal Verbs हैं जो कि परमिशन के लिए यूज़ होते हैं। नेक्स्ट, एबिलिटी को शो करने के लिए जो Modal Verbs होते हैं वो हैं कैन, कुड। कैन और कुड जो हैं ये एबिलिटी के लिए शो होते हैं, फिजिकल एबिलिटी को शो करने के लिए यूज होते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि Modal Verbs के बाज़ औक़ात डिफरेंट मीनिंग्स होते हैं, यानी कुछ अब कैन कुड बाज़ औक़ात परमिशन के लिए यूज होते हैं और बाज़ औक़ात ये एबिलिटी के लिए यूज होते हैं। फॉर एग्जांपल जब हम कैन को एबिलिटी के लिए यूज करते हैं तो हम इस तरह बना सकते हैं कि आई कैन रन फास्ट, मैं तेज़ भाग सकता हूँ, तो ये फिजिकल एबिलिटी को शो करता है। अब इस तरह कुड और कैन जो है वो प्रेजेंट में यूज़ किया जाता है एबिलिटी के लिए और कुड को जो है वो पास्ट में एबिलिटी के लिए यूज़ किया जाता है। मसलन I could run fast, मैं तेज़ भाग सकता था। और नेक्स्ट है पॉसिबिलिटी को शो करने वाले Modal Verbs। तो पॉसिबिलिटी के लिए जो Modal Verbs हम यूज़ करते हैं वो अगेन वो हो सकता है मे, माइट। ये मे और माइट जो हैं ये Modal Verbs पॉसिबिलिटी को शो करते हैं। मसलन हम इस पे जुमले इस तरह बना सकते हैं कि he may go to Lahore tomorrow, कि हो सकता है कि वो कल लाहौर जाए। इसमें हम एक अमकान को शो कर रहे हैं, पॉसिबिलिटी को शो कर रहे हैं। इस तरह माइट, माइट के लिए हम कहते हैं कि जिस तरह हम कहते हैं कि शायद आज बारिश हो, तो इंग्लिश में हम इसको यूज़ करते हैं इट माइट रेन टुडे, कि शायद आज बारिश हो। Okay, he might come tomorrow, कि शायद वो कल आए। तो इस तरह मे और माइट को पॉसिबिलिटी के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है ऑब्लिगेशन को शो करने के लिए। तो ऑब्लिगेशन को शो करने के लिए, ऑब्लिगेशन का मतलब होता है कि फरीज़ा, फ़र्ज़, जो काम करना हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको शो करने के लिए जो Modal Verbs हम यूज़ करते हैं वो हैं should, must and ought to. तो should, must and ought to, इस पे हम इस तरह जुमले बना सकते हैं कि we should obey traffic rules, हमें ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी करनी चाहिए। मस्ट के लिए वी मस्ट वर्क हार्ड, हमें लाजमी तौर पे मेहनत करनी चाहिए। या we must speak the truth, हमें सच लाजमी तौर पे बोलना चाहिए। और इसी तरह ऑट टू को भी ऑब्लिगेशन के लिए यूज़ किया जाता है। मसलन इस पे हम जुमला बना सकते हैं कि we ought to, we ought to help the poor, हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए। और फिर हम देखते हैं पास्ट हैबिट के लिए। तो पास्ट हैबिट के लिए जो हम Modal Verb यूज़ करते हैं वो है यूज टू।
यूज टू। तो यूज टू जो है पास्ट हैबिट को शो करता है। मसलन अगर हम पास्ट के बारे में बात करें कि हम इकट्ठे खेला करते थे, तो इसको हम इंग्लिश में इस तरह कहेंगे कि we used to play together, okay. या हम स्कूल जाया करते थे, we used to go to school. तो ये हमारा यूनिट टू के ग्रामर सेक्शन का क्वेश्चन ए है कि use appropriate modals to describe your three abilities and capacities. अब हमने अपनी कोई से भी थ्री एबिलिटीज़ को या कैपेसिटीज़ को आपने बताना है यूजिंग Modal Verbs। तो जिस तरह के हमने देखा था कि कैपेसिटीज़ को या एबिलिटी को यूज़ करने के लिए कैन या कुड का इस्तेमाल किया जाता है, तो कोई से भी हमने इस तरह तीन जुमले लिखने हैं। तो हम इस तो वन के आंसर में हम लिख सकते हैं, तो तीन जुमले कौन से हो सकते हैं? तो आप कहते हैं कि आई कैन रन फास्ट, मैं तेज़ भाग सकता हूँ। तो ये एक एबिलिटी है, ये कैपेसिटी है। इस तरह हम इस पे सेकंड जुमला ये भी बना सकते हैं, आई कैन स्पीक इंग्लिश, कि मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ। तो ये भी एक एबिलिटी या कैपेसिटी है। तो थर्ड सेंटेंस एबिलिटी या कैपेसिटी पे हम कोई और बनाते हैं। So I can play football, कि मैं फुटबॉल खेल सकता हूँ। इस तरह ये तीन जुमले जो है वो हमने बनाए हैं एबिलिटी या कैपेसिटी को शो करने के लिए। तो ये आंसर था पार्ट वन का। अब हमने पार्ट टू में देखना है कि ask teachers permission for going out. अब हमने टीचर से बाहर जाने की परमिशन लेनी है और हमने यहाँ पे कोई मॉडल को यूज़ करना है, मॉडल वर्ब को यूज़ करना है। तो आपको पता है कि जब हम परमिशन लेते हैं तो उसके लिए हम मे का इस्तेमाल कर सकते हैं, कैन कुड का इस्तेमाल भी हो सकता है। तो यहाँ पे हम फॉर एग्जांपल तो, तो इसमें हम टू का आंसर हम इस तरह देंगे कि मे आई go out of the class. अब ये क्वेश्चन भी बन जाएगा, may I go out of the class, कि क्या मुझे क्लास से बाहर जाने की इजाज़त है। तो ask a friend to lend you a book, यानी अब आपने अपने किसी दोस्त को कहना है कि वो आपको अपनी बुक उधार दे या बुक आपको दे। तो इसके लिए हम कैन का इस्तेमाल कर सकते हैं, कुड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुड का इस्तेमाल हो सकता है। So, so could you lend me your notebook or book? So could you lend me your notebook, कि क्या आप मुझे अपनी कॉपी जो है वो उधार दे सकते हैं। Number 4, express necessity to get up early, यानी जल्दी उठने की ज़रूरत को अब आपने एक्सप्रेस करना है। जल्दी उठने की ज़रूरत की बात करनी है कि जल्दी उठना कितना ज़रूरी है, उसके लिए आपने मॉडल यूज़ करने हैं। तो नेसेसिटी के लिए आप शुड भी इस्तेमाल कर सकते हैं और मस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप लिख सकते हैं कि we must get up early in the morning, हमें सुबह को जल्दी लाजमी उठ जाना चाहिए। एक्सप्रेस ड्यूटी और obligation to follow traffic rules, यानी ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी करने के लिए, फॉलो करने के लिए अब आपने ऑब्लिगेशन को या ड्यूटी को शो करना है। तो ड्यूटी के लिए या ऑब्लिगेशन के लिए हम शुड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका, इसको हम इस तरह लिख सकते हैं कि we should obey the traffic rules, कि हमें ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करनी चाहिए। फिर है शेयर सम पास्ट हैबिट, यानी अब आपने कोई ऐसा मॉडल यूज़ करना है कि जि-, जिसको आपने पास्ट हैबिट में, यानी आपकी कोई गुजरी हुई या माजी की आदत के बारे में या हैबिट के बारे में लिखना है। जिस तरह हम कह सकते हैं कि हम स्कूल जाया करते थे, ओके, या हम इकट्ठे खेला करते थे। So we used to play together, we used to play together, यानी अब यानी हम इकट्ठे खेला करते थे। तो ये Modal Verbs के बारे में क्वेश्चन था कि जिसमें हमने डिफरेंट सिचुएशंस को डिफरेंट Modal Verbs के इस्तेमाल से शो करना था। अब हम ग्रामर सेक्शन के नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे, क्वेश्चन बी पे, और वो है Sentences की डिफरेंट काइंड्स के बारे में। तो ये हमारा क्वेश्चन बी है, identify the kinds of the following sentences: exclamatory, assertive, interrogative, negative and imperative. Exclamatory sentence जो होता है इंग्लिश में, वो कोई ऐसा सेंटेंस होता है जो हमारी सडन फीलिंग्स को, यानी अचानक हमारी फीलिंग्स को शो करता है, यानी खुशी या गम को, या अचानक जो हमारे एहसास होते हैं, फीलिंग्स होती हैं, उनको शो करता है। और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के एंड पे हमेशा एक्सक्लेमेशन मार्क आता है। और असर्टिव सेंटेंस ऐसा सेंटेंस होता है जो किसी भी फैक्ट को या ओपिनियन को शो करता है, यानी कोई भी एक सिंपल सेंटेंस होता है, और इसके एंड पे हमेशा फुल स्टॉप का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके एंड पे हमेशा फुल स्टॉप होगा असर्टिव सेंटेंस के एंड पे। फिर है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव सेंटेंस ऐसा होता है जिसमें कोई क्वेश्चन पूछा जाता है और इसके एंड पे क्वेश्चन मार्क होता है। और फिर है नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस वो है जिसमें नॉट का इस्तेमाल होता है, नॉट। और इम्पेरेटिव सेंटेंस ऐसा है कि जिसमें हम किसी भी, किसी को, किसी को कोई एडवाइस दे रहे होते हैं या ऑर्डर कर रहे होते हैं या कोई सजेशन दे रहे होते हैं या रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं, तो वो इम्पेरेटिव सेंटेंस होता है। तो अब Sentences की इन टाइप्स को देखते हुए अब हमने बताना है कि कौन सा सेंटेंस किस टाइप से बिलोंग करता है, कौन सा सेंटेंस किस टाइप का है।
तो पहला सेंटेंस है art is another subject in which I am particularly interested. यानी आर्ट जो है, फ़नून लतीफ़ा या आर्ट एक दूसरा सब्जेक्ट है कि जिसमें मैं ख़ास तौर पे इंटरेस्ट लेता हूँ। ये इसकी उर्दू है। तो ये आपके ख्याल में कौन सा सेंटेंस होगा? अब इसके एंड पे फुल स्टॉप आया है, जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि फुल स्टॉप आया है तो ये एक असर्टिव, तो ये होगा असर्टिव सेंटेंस। तो नेक्स्ट सेंटेंस है व्हाट अ ब्यूटीफुल पेंटिंग। ओ, कितनी खूबसूरत तस्वीर है, पेंटिंग है। तो अब इसके एंड पे एक्सक्लेमेशन मार्क आया है और इसमें हम अपने इमोशंस का या जज्बात का इजहार कर रहे हैं, तो ये क्या होगा? एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होगा, exclamatory. So the next sentence is teach him to learn, यानी उसको उसको सीखना पढ़ाओ, यानी उसको पढ़ाओ कि वो सीखे। तो अब हम ये किसी दूसरे को नसीहत कर रहे हैं, एडवाइस कर रहे हैं या दूसरे को ये काम कह रहे हैं, तो ये कौन सा होगा? इंपेरेटिव सेंटेंस, क्योंकि इंपेरेटिव सेंटेंस में हम किसी दूसरे को नसीहत करते हैं, हुक्म करते हैं, ऑर्डर करते हैं या रिक्वेस्ट करते हैं, तो ये होगा इंपेरेटिव सेंटेंस। ये है imperative. And number four, how would I know, मुझे कैसे पता चलेगा? हाउ वुड आई नो, और इसके एंड पे क्वेश्चन मार्क है, तो डेफिनेटली ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव। और last, she did not make a false statement. अब इस सेंटेंस में नॉट का इस्तेमाल आया है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि नॉट का इस्तेमाल है तो ये एक नेगेटिव सेंटेंस होगा। So this is a negative sentence.
तो ये क्वेश्चन था एक्सरसाइज का टेंसेस की डिफरेंट टाइप्स के बारे में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा पंक्चुएशन के बारे में। तो ये हमारा क्वेश्चन सी है, पंक्चुएट द फॉलोइंग। तो यहाँ पे हमें एक पैराग्राफ दिया हुआ है और इस पैराग्राफ को हमने पंक्चुएट करना है, इसमें पंक्चुएशंस का इस्तेमाल करना है। तो जैसे कि आपको पता है कि full stop, comma, question mark या कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल या कैपिटलाइजेशन, तो ये पंक्चुएशंस हैं। इस पैराग्राफ के अंदर हमने इन पंक्चुएशंस को प्रॉपरली यूज़ करना है। तो हमारा पैराग्राफ है, Quaid-e-Azam was a nation builder and a great patriot. He wanted to protect the values, culture and traditions of the Muslims of the subcontinent. He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. तो यहाँ पे हमने पंक्चुएशंस का इस्तेमाल करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कायदे आज़म, तो यहाँ सेंटेंस का फर्स्ट वर्ड है और इसका फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए, और साथ ही साथ ये एक प्रॉपर नाउन है। प्रॉपर नाउन का जो फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है, जैसे आज़म का ए भी कैपिटल होगा, तो यहाँ पे ये क्यू जो है ये कैपिटल होगा, आज़म का ए कैपिटल होगा। Was a nation builder and a great patriot, he wanted, तो यहाँ पे जाके सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ पे हमने फुल स्टॉप लगाया। तो जब हम यहाँ फुल स्टॉप लगाते हैं तो नेक्स्ट सेंटेंस जो स्टार्ट हो रहा है उसका फर्स्ट वर्ड का जो फर्स्ट लेटर है ये कैपिटल होना चाहिए, तो यहाँ पे एच कैपिटल होना चाहिए। तो ही जो होगा इस तरह होगा, he wanted to protect the values, culture and traditions, तो यहाँ पे कॉमा आएगा, the values comma culture and traditions of the Muslims. अब मुस्लिम्स क्योंकि एक प्रॉपर नाउन है तो मुस्लिम्स का एम कैपिटल होगा। Muslims of the subcontinent, he gave the Muslim, तो यहाँ पे सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है, फुल स्टॉप आ गया। और यहाँ पे नेक्स्ट सेंटेंस के फर्स्ट वर्ड का फर्स्ट लेटर ही में एच कैपिटल होगा, यहाँ पे फिर मुस्लिम्स का एम कैपिटल होगा। He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. और यहाँ जाके ये सेंटेंस कंप्लीट होता है, एंड होता है, तो यहाँ पे भी फुल स्टॉप आएगा। इस तरह हमने इस पैराग्राफ को पंक्चुएट किया। डियर स्टूडेंट्स, हमारा आज का लेसन यूनिट टू पेट्रियटिज्म के ग्रामर सेक्शन पे बेस्ड था। तो इसके साथ ही हम आज का लेक्चर ख़त्म करेंगे और नेक्स्ट लेक्चर से हम चैप्टर थ्री की उर्दू ट्रांसलेशन को स्टार्ट करेंगे। See you in the next lecture.